नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मराठा साम्राज्य के बारे में। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था। जो पेशवा कहा जाता था या पेशवा पद किसे कहा जाता था? तो इसका ऑप्शन है आपके सामने ए वित्त मंत्री, बी रक्षा मंत्री, सी प्रधानमंत्री या फिर डी न्याय मंत्री। दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यानी कि प्रधानमंत्री। पेशवा जो पद था वह प्रधानमंत्री कहलाता था शिवाजी के प्रशासन में। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? Option A Rajaram, option B है बालाजी विश्वनाथ, ऑप्शन सी बाजीराव प्रथम या ऑप्शन डी बाजीराव बालाजी बाजीराव। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी कि बालाजी विश्वनाथ को मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक कहा जाता है। इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शिवाजी का राजाभिषेक कहाँ हुआ था? शिवाजी का राजाभिषेक कहाँ पर हुआ था? इसका ऑप्शन है ए कन्नौज, बी राजगढ़ या फिर सी रायपुर या डी आगरा। दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि राजगढ़ में शिवाजी का राजाभिषेक हुआ था। इसके बाद चलते हैं अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? मराठा प्रमुख किसकी? संभाजी की हत्या कर दी गई थी। इसका ऑप्शन है ए औरंगजेब के शासनकाल में, बी जहांगीर के शासनकाल में, सी अकबर के शासनकाल में या फिर डी शाहजहां के शासनकाल में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि औरंगजेब के शासनकाल में मराठा साम्राज्य संभाजी मराठा सम्राट संभाजी की हत्या कर दी गई थी। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? ऑप्शन ए सत्रह सौ पैंसठ में, सत्रह सौ बासठ, सत्रह सौ इकसठ या फिर सत्रह सौ बावन में। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। और दोस्तों, यह हुई थी पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे, किससे प्रभावित थे? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि जीजाबाई से प्रभावित थे। जीजाबाई शिवाजी की माँ थी। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, अष्टप्रधान मंत्रिपरिषद किस शासन शासक के शासनकाल में था? जो अष्ट प्रधान था मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में हुआ करता था? Option Tipu Sultan, B Akbar, C Shivaji या फिर डी जहांगीर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि शिवाजी। शिवाजी के शासनकाल में अष्ट प्रधान मंत्री परिषद हुआ करता था। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं अपनी आंखों से देखा था, स्वयं देखा था, वह व्यक्ति कौन थे या किसने देखा था? इसके option Harcharan Das, option B Khafi Khan, option C Taimur Khan या ऑप्शन डी काशीराज महाराज। तो दोस्तों पानीपत की तीसरी लड़ाई देखने वाले व्यक्ति थे ऑप्शन नंबर डी यानी काशीराज पंडित। काशीराज पंडित द्वारा पानीपत का संपूर्ण युद्ध अपनी आंखों से देखा गया था। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो इसका ऑप्शन है Madhavrao Scindia, option B Bajirao Scindia, option C Jiwajirao Scindia या ऑप्शन डी महादजी सिंधिया। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि जीवाजी राव सिंधिया जी ने ग्वालियर राज्य की स्थापना की थी। किसने? जीवाजी राव सिंधिया जी ने। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्य अभिषेक करवाया था? छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्य अभिषेक करवाया था। तो ऑप्शन ए है जून सोलह सौ चौहत्तर, बी जून सोलह सौ पचहत्तर, सी अप्रैल सोलह सौ अस्सी या डी जुलाई सोलह सौ पैंसठ। तो इसका सही answer number option number A यानी कि जून सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि धारण की थी और अपना राज्याभिषेक करवाया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, शिवाजी को राजा की उपाधि किसके द्वारा प्रदान की गई थी? राजा की उपाधि किसके द्वारा प्रदान की गई थी? ऑप्शन ए बीजापुर के शासक, ऑप्शन बी है अहमदनगर के शासक, ऑप्शन सी औरंगजेब या ऑप्शन डी राजा जय सिंह। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब। औरंगजेब के द्वारा ही शिवाजी को राजा की उपाधि प्रदान की गई थी। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी थी? पहाड़ी चूहा और साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी थी? दोस्तों यह भी ऑप्शन नंबर ए यानी कि यह भी औरंगजेब ने दी थी। पहाड़ी चूहा और साहसी डाकू औरंगजेब ने कहा था शिवाजी को। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सर ए नौबत। सर ए नौबत का अर्थ था, सर ए नौबत का अर्थ था। ऑप्शन ए सेनापति, ऑप्शन बी रक्षा मंत्री, ऑप्शन सी देश मंत्री, ऑप्शन डी गृह मंत्री। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि सेनापति को ही सर ए नौबत कहा जाता था। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए शिवाजी द्वितीय, बाजीराव प्रथम, शाहू महाराज या फिर डी संभाजी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि शाहू महाराज के शासनकाल को पेशवाओं का शासनकाल के नाम से जाना जाता है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस मराठा को लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था? लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था। ऑप्शन ए है बाजीराव प्रथम को, ऑप्शन बी बालाजी विश्वनाथ को, ऑप्शन सी बालाजी बाजीराव को, ऑप्शन डी संभाजी को। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि बाजीराव प्रथम को ही लड़ाकू पेशवा या हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अंठावन उनसठ में पंजाब विजय किया था या पंजाब की विजय की थी? Option number A Raghuji Bhosle, option B Raghunath Rao, option C Malhar Rao, option D Bajirao प्रथम। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि रघुनाथ राव द्वारा पंजाब विजय की गई थी। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का नेतृत्व किसने किया था? पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो ऑप्शन है A Bajirao Vishwanath, option B Malhar Rao Holkar, option C Sadashiv Rao Bhau या ऑप्शन डी दत्ताजी सिंधिया। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि सदाशिव राव भाऊ द्वारा पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का नेतृत्व किया गया था।
तो दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।